माननिय प्रांत संगे चालक जी या ट्रस्ट से अध्यक्ष बहुदे उपस्थित नागरिक सज्जन माता भगे नी इंदू जागरण का सुखत परिणा ऐसा गीत के दुरुपद में कहा गया है हम सब लोग अनुभाव करते हैं अपने देश के जीवन में और एक अच्छे परिवर्तन का समय आया है विश्व में हमारी प्रतिष्ठा बड़ी है विश्व का ध्यान हमारे तत्वज्ञान और सवस्कूरती पर गया है सारे विश्व को लगता है कि यहीं से हमको राहत मिलेगी हम लोगों का राष्ट्रिय पुर्शार्थ अभी बढ़ गया है और इसलिए उसके स्वाभाविक परिणाम हमारे राष्ट्रिय जीवन से लेकर तो अपने वेक्तिगत जीवन तक सर्वत्र कुछ न कुछ मात्रा में हमको दिखाई देते जैसे आज ये वास्तु बनी है जिसका उद्धाटन हुआ तो बहुत से कारेकरताओं ने परिश्रम किये बहुत से कारेकरताओं का योगदान है और वो उसका परिणाम आज साकार सबके सामने है तो सबके रुदय में इसका भी आनंद है इस आनंद को अनुभाव करने वाले हम सब है परंतु यहां आनंद हमारे तक आप पहुचा इसके लिए जिन जिन लोगों ने परिश्रम किये वो सबके सब आज इस आनंद में साभाग्यों होने के लिए उपस्तित नहीं है और ऐसा परिश्रम हुआ है यह जिनोंने देखा तक नहीं है वह भी इस आनंद के भागी है तो आनंद तो सबके लिए हैं लेकिन आनंद वाले आनंद लाने वालों के परिश्रम को सब ने नहीं देखा है और इसलिए ऐसे आनंद के क्षणों में उनका स्मरण करना एक स्वाभाविक बात जैसे वैसे वह अत्यंत हितकारत बात है कोई भी कारिय होता है तो उसके लिए परिश्रम करना पड़ता है बिना परिश्रम के होता नहीं कारिय संपन होने के बाद उसके लाप तो सबको मिलते हैं मिलने भी चाहिए पर उन्तु अगर वो यह ध्यान में रखे कि यह जो हो रहा है इसके पीछे तपस्या है तो फिर वह वैभाव वह आनंद वह सुविधाव उनके जीवन में स्थिर हो जाती है जो परिश्रम करते हैं उनके मन में फला प्राप्ती की आकांग्षा नहीं होती है फला प्राप्त होना चाहिए इसलिए परिश्रम करते हैं लेकिन वो हमारे ही सामने हो ऐसा उनका आगरन नहीं नहता है यह होना चाहिए मेरे सामने नहीं हुआ तो मेरे बाद हो सात्विक कार्यकरता ऐसे ही सोचता है और इसलिए इस प्रकार फलाशा रही थोकर कर्म करने वालों की तपस्या अच्छे दिन लाती ही है ऐसी तपस्या इसके पीछे है एक शिकार में गया हुआ राजा और रास्ता भूल गया अपने सेवकों सहीद फिर एक जोपड़ी में पहुँचा वहाँ एक महात्मा बैठे थे उनको पूछा कि भूख प्यास से पीडी थूँ और यह जंगल है तो कुछ दिख नहीं रहा है तो कहीं व्यवस्था हो सकती है क्या तो महात्मा जे ने कहा कि वो सामने जो जंगल दिख रहा है उसमें अंदर जाओ तो आपको वहां मिल जाएगा से तो राजा अपने सेवकों सहीद अंदर गया तो अंदर एक अच्छा बड़ा मैदान उसमें मंडप लगा हुआ हुआ ह साथ में स्नान और हाथ पेर धुनी की सब व्यवस्था है और श्वागत करने वाले भी आए आई आईये महराज आपई की रहा देख रहे थे स्नान कीजिए ठिक हो जाएए भोजन के लिए आईये सब प्रकार की सेवा करके उन्छोंने और राजा को तुरुपत किया विश् जाकता है तब देखता है कि कहीं वह मंडप नहीं है वह लोग नहीं कुछ नहीं है जंगल भी है तो अश्यरे लगा उसको सपना था क्या लेकिन पेट में भूग तो है नहीं अच्छे भोजन की स्मृति अभी भी है विश्राम भी हो गया स्नानवान कर लिया है उसकी भी एक ताजगी रहती वह है तो अनुभव तो सत्य है लेकिन दिख नहीं रहा है कुछ भी तो जंगल के बाहरा साय तो उसको सामने वह कुटिया दिखी तो महराजी के पास गया कि महराजी आपने यहां भेजा हमारी सारी विवस्था हो गई लेकिन वो सब दुरुष्य गुप्त हो गया यह क्या आपकी तपस्या का चमतकार है तो महराजी ने का चमतकार नहीं है यहां मेरी तपस्या है उसकी कुछ शक्ति है ऐसे जो भूले भ तो फिर राजा ने पूछा कि महाशा है आप अगर हमारी इतनी सेवा अपने अपने अपवल से कर सकते हो तो आप ये टूटी-फूटी जोगड़े में क्यों रहे जाए आप भी उसी रचना में रचना शाश्वत बना कर उसमें रह जाओ आपके वी दिन अच्छे कटेंगे पस्या का उपियोग मैं स्वयम के लिए करूंगा उस दिन से इसका बल नश्ट हो जाएगा यह जो हम सुखद परिणाम कहते किसी भी बात में इस भवन के निर्मान में हो या आज की अपने देश की बदली हुई परिस्थिती में हो इसके पीछे ऐसा निश्काम परिश्रम है ज्ञान चाहिए शक्रियता चाहिए तब होता है काम करना आसान बात में परिश्रम करना पड़ता है शरीरमन बुद्धी से जीजना पड़ता है और सोच के करना पड़ता है उभाभ्यामेवपक्षाभ्याम यथा खे भक्षनाम गती तथःवद ज्ञानकर्म अभ्याम जायते परमंपदम परमंपद की प्राप्ती होनी है श्रेश्ठक काम होना है तो जैसे पक्षियों की गति दो पंखों से रहती है ज्ञान और कर्म ये दो ऐसे पंख हैं जिससे परमप्राप्त होता है परंतु ज्ञानी अगर है तो अहंकार हो सकता है ज्ञान राम में भी था ज्ञान रावण में भी था लेकिन अंतर ये रहा कि रावण में अहंकार था राम में अहंकार नहीं था इसलिए दोनों के ज्ञान के दोनों वेदद्य थे दोनों शिव भक्त थे सारी बाते समान होने के बाद भी परिणाम अलग निकले क्योंकि ज्ञान को अहंकार की बादा हो सकती है और कर्म अगर है तो कर्म में भी उसकी दिशा ठीक नहीं रही तो विक्षिप्त कर्म हो जाता है वो सुखद नहीं होता गोर कर्म हो जाता है घर में जाते हैं धूब में से वापस पानी मांगते हैं तो पानी का ग्लास नहीं आता है लोटाबर पानी आता है उसके साथ गिलास रहता है साहत में गुड की एक पानी भांगो, तो वेटर तुच्छता से देखता है कि खाता पीता खुछ नहीं पानी पीकर चला जाएगा, वो अपनी उंगलिया डूबोकर ग्लास लाके पठकता है, और बाहर जाते समय मालिक को कहता है, खाया पिया कुछ नहीं पानी पिकर जा रहा है, इने बजना भी कर तो एक तीसरी बात है उसको कहते है भक्ति ज्ञान और कर्म अगर दो पंख है तो उन पंखों को धारन करने वाला पक्षी भक्ति है बिना भक्ति के कर्म विक्षिप्त कर्म हो दाता है ज्ञान अहंकारी हो जाता है भक्ति से इन दोनों के संयोग से सुखत परिणाम आते हैं और उस भक्ति के घटक है पहला है प्रेम अपनापन अच्छे पड़िले के नौजवाद अपना करियर वगरे सब छोड़कर संग बताएगा वहां संग बताएगा वो काम करने में अपनी जिन्दगी खपा देते हैं उत्तर से दक्षिन पूरप से पश्षिम कहीं भी जाने के लिए तैयार रहते हैं किसी भी दाइत्व का वहां करने के लिए तैयार रहते हैं जो दाई तो आया उसके लिए अपने आपको योग्य बनाते अपनी रूचिया रूचिय सबका त्याद करके क्यों करते हैं तो उनको लगता है कि अपना देश है अपना समाज है अपना राश्ट्र है इसको ठीक रखना ठीक करना यह अपना काम है और वह मेला पहला काम है लिए जीऊं तो पशु का जीवन होगा अपनों के लिए जीऊं तो मनुष्य का जीवन होता है यह अपना पन उस भक्ति का पहला घटक रहता है और आदमी अपने अहंकार को छोड़ देता है इतना बड़ा पुर्शारत सामाने से लगने वाले लोग है लेकिन दुनिया हील जाए ऐसे परकर में किक का है कितने ही घरों में उनके स्थान बने है कितने ही मनों में उनके स्थान बने है जो किया है वो आज हम सुनते अथवा पढ़ते तो हमको आश्यर रखता है ये training कहा हुआ ये training की बात नहीं है training में नहीं होता है उस अपने पन के कारण वो सदई वो जुड़े रहते अपना विचार ही नहीं रहता मेरा क्या मेरा कैसा ये नहीं रहता सबका कैसे चल रहा है सबका क्या ठीक है सबका मैं क्या ठीक करू मुझे भोजन मिला नहीं मिला सबका भोजन हुआ कि नहीं मुझे विश्राम मिला कि नहीं मिला सबका विश्राम ठीक हो रहा है कि नहीं ऐसा चिंतन में स्वयम को छोड़ कर सबका चिंतन चिंता करी तो विश्वाची यह स्थिति हो जाती है दूसरा कुछ सूचता नहीं यह जुड़ जाना भक्त होना यह नहीं जुड़ना और इसके फलसोरुक तीसरी बात भक्ति का घटक वो है कि अपना सब कुछ वो अर्पन कर देता है कुछ दान नहीं नहीं करता है ओ छोड़ देता है जान करने में भी मैं नहीं किसी पर उपकार कर रहा हूं ऐसी भावना रह सकती नहीं रहें त्याग करने में भी मैंने अपना कुछ दिया कि ऐसा अदमी सोच्टा है वो भी नहीं रहता तो अधिय वस्तु गोविन्दम तुभ्यमेव पर समर्विता कि यह सब कुछ मिला है वो इनी सबसे मिला है और जो मिला है वो वापस देना है अच्छी तरह देना है विनाकारण मिला है मैंने कुछ किया नहीं तब से मिला है और इसलिए देते समय दाम दुगना वापस करना है स्वपने में भी वही देवपनीत विचार रहता है तो जो देना है देने का हंकार नहीं है अपना दिया ऐसा भी नहीं है एक स्वाभाविक बात है ये नहीं करो तो क्या करो यही तो करना है इस प्रकार का एक श्वाभाविक अर्पन हो जाना उसको कहते है समर्पन प्रेम भक्ति और समर्पन से मिलकर जो साधना बनती है वो साधना ज्यान और कर्मों को धारण करके यह सुखद परिणाम लाती है अजब बताया दत्ता जी के परिचे दत्ता जी भाले और समर्पन यह दो समानार्थी शब्द है भुवन को उसका नाम दिया है उसके पीछे उद्देश है यहां बैटेवे लगबत सबका योगदान उस भुवन को बनाने में है लेकिन हम बना सके इसका कारण कौन है इसका कारण वह समर्पने इसका कारण वह समर्पने मंदिर के लिए राम मंदिर के लिए धनसंग्रों हुआ अपेक्षा नहीं थी लोगों के हम संग के लोग जानते थे लेकिन बाकी जो लोग थे उनको लगता सा इतना बड़ा धन कैसे आएगा लोग जैसे राही देख रहे थे प्रत्यक ने दिया क्यों दिया अभी के इस आंदोलन में 30 साल से लोगों ने संगर्श किया संगर्श करके घर घर तक राम जन्म भूमी पर राम मंदिर बनना चाहिए यह आशा उत्पन्न की वो इस आज के दशक में हमको इच्छा हो ऐसा सतत प्रयास 500 साल से जारी था इसलिए हम इच्छा कर सके वो इच्छा तपस्या से घर घर पहुंचे और इसलिए जब समाचार आया कि अब मंदिर बनेगा तो लोग तयार थे कभी न कभी बनेगा इस आशा से जमापुंजी करके रखी थी वो भी दी लोग यह जो दिखता है एकदम सारे देश का खड़ा होना करते ही संपूर्ण देश गदगद हो गया है यह अपने आपनी होता है इसमें दो ही बाते हैं एक रामलला की कुरुपा है दूसरा इसके पीछे जो कठोर तपस्या हुई है बलिदान हुए है समर्पन हुआ है मालून नहीं था होगा नहीं होगा लेकिन हो ना यह उचित बात है तो उसके लिए बलिदान भी दे दिये वह वह स्मरण में रहे इसलिए नाम दिया है समर्पन क्योंकि ऐसा बनता है सुविदा होती है साधन हात में आते हैं तो पहले से काम आराम से होता है ज्याधा परिशन नहीं करने पर दो इसमें एक कारिक्रम हो सकता है 222 लोगों का, पहले अगर 222 लोगों का कारिक्रम करना पड़ता था, तो गोंदना पड़ता था, जगह मिलती थी, ऐसी मिल गई अच्छा है, नहीं तो पैसा देना पड़ता था, अब ऐसा नहीं है, अब एक स्थान है, आसानी से 222 लोगों का क कि चिन्ता कुछ नहीं रहेगी व्यवस्था का भार भी कम हो जाएगा क्योंकि पहले से कुछ बना है अच्छा है यह होना चाहिए तपस्या होनी चाहिए ज्ञान कर्म के साथ इसका इसका अर्थक यह नहीं है कि विनाकारण हम अपने आपको घिस्ते रहे हैं साधन है तो उसका उप्योक करना चाहिए उसके कारण कारे की गति बढ़ती है और साधन आदत भी लगाता है अपनी उसका लाभ है कि गति बढ़ती है उसका नुक्सान है कि वह अपनी आदत हमको लगाता है पहले साइकल और पैदल ऐसे जाना पड़ता था हम सब लोगों का अनुभव है अपनी दूर तक जाने की शारीरिक्षमता बहुत अच्छी थी अब हमको स्कूटर मोटर कार की आदत हो गई तो जब तक अपने स्वास्थ के लिए डरते नहीं तब तक हम वाक नहीं करते हैं मरने के भैसे ही चलते हैं दो किलोमेटर छे किलोमेटर जितना चलना है लेकिन पास में भी जाना है तो स्कूटर लेके जाते हैं सबजी लाने के लिए वहां लेके जाते हो गर में एक साइकल रखते है जो चलाते तो है लेकिन आगे नहीं जाती उस पर व्यायम करते हैं ऐसे क्यों हो गया क्योंकि साधन की आदत लगती है सुविधा की आदत लगती है सुविधा चाहिए गती बढ़ती है साधन चाहिए गती बढ़ती है लेकिन साधन का सुविधा का उप्योग करके उसके स्वामी बने रहना उसको अपना स्वामी नहीं बनने देना ये करने की बात है जिनको वो तफस्या पता है उनके लिए तो अधिक आसान है लेकिन जिनोंने देखा ही नहीं वो तफस्या देखी नहीं उनके लिए बहुत कटिन है उनको भी आसान हो ये करना इसलिए नाम दिया गया समरपन्ट ऐसे बहुनों में जब जाते है तब अपने पहले दीन याद करें उस्सों में कारेले होते थे क्या उस्सों में सारी सुविधाएं रहती थी क्या स्वैंशोकों के घरों का ही उप्योग होता तो आज ये सुविधा बनी इसका पूरा लाव लेना अच्छी बात है उसका के समय में सावधान भी रहना है वो जो अपनी सिद्धता थी मैं मेरा सब कुछ समर्पन वो अपनी तैयारी बनी रहे है फिर ये साधन अपना सेवक्त बनके काम करें आनंद का क्षण है सबने परिश्रम किया है उसकी चलते एक स्वपना साकार हुआ है अच्छी तरह साकार हुआ है अच्छा भवन बनाएं परंतु इस भवन का उप्योग हमको करना है इस भवन के आदी हमको नहीं होता है और दूसरी बात है कि ऐसे भवन जो बनते है यह चात्रावास रहेगा अन्य भी कई बाते चलेगी समाज के उप्योग की और संग का कार्य लए भी इसमें रहेगा कि संग कारिय क्या है यही कारिया है समाज में भक्ति और समर्पन जगा निर्माता को तो उन्हों देखा कि देश में सब कुछ है संख्या है बहुत बड़ी कर्तुरत वान लोगों की संख्या है अच्छे त्यागी नेता भी है परंदु कार या फलद रुप नहीं होते पूर्ण यशस्वी नहीं होते शाश्वत उपाए नहीं कर पाते बार-बार करना पड़ता है इसका कारण क्या है हम लोग अपने आपको भूल गए अपने आपको भूल गए इसलिए अपने कौन है उनको भी भूल गए और हम में भेद और स्वार्थ की बिमारी लगए भेद और स्वार्थ इन बातों का इलाज क्या है वैसे मनुष्यों में यह स्वाभविक बात है मैं जन्मता हूँ तो यह अनुभव लेके प्रतीति लेके जन्मता हूँ कि मैं हूँ मैं हूँ और बाकी सब है यह जन्मता मेरे मन में भेद बुद्धी है मैं जन्म में पहला काम यही करता हूँ मुझे भूक लगी है इसलिए रोता हूँ घर में पोई मंगल प्रसंगव तो भी रोता हूँ जब तक मुझे भूक है तब तक मैं रोता हूँ मेरी भूक तुरुपता हूई होने के बाद आराम से सोता हूँ घर में क्या खटना ही च चिपके हुए दुर्गुण है इसका इलाज क्या हो सकता है इसका इलाज बहुत कठीन है लेकिन वैसे आसान भी है। जहाँ प्रेम है भक्ती है वहाँ समर्पन अपने आफ होता लोग अपना पन है वह आपकोई ब hypoth रयăngे ुआ कोई बेद रिदा ली की चलते होंगे दुनिया में जिसको अपना पने वो किसी में भैद करता है है विश्व चिमाजे घर हैशी जयाओची मतिस्खिर कि मुन आच चरा चरा अपने चाला साथ है इस अपनेपन का विस्तार यही हमारे हाँ जीवन का श्रेय माना गया है जिसके अपनेपन का विस्तार जितना अधिक उतना वो व्यक्ति अधिक बंदन ही है ऐसा हमारे हां मानते है और स्वार्थ भी छूट जाता है हम लोग बात में भोजन करने वाले हैं मैंने भोजन कर लिया तो आपका हो गया ऐसा नहीं हो सकता आपने किया तो मेरा हो गया ऐसा नहीं हो सकता हम सबको अपना-पना अलग खाना होता है लेकिन घर में कभी कोई अच्छा पदार्थ बनता है और घर के सब लोग बच्चे वगरे पेट भरके खाते हैं और वो मुख्य पदार्तों जो मिठाई बनी है वही समाप्त हो जाती है बनाने वाली मा के लिए कुछ नहीं रहता तो कभी-कभी कोई कहता रहे तुमारे लिए कुछ नहीं बचा है तो मा कहती है नहीं, आप सब का पेट भर गया ना, मेरे पेट में आ गया. केवल बुद्धी से विचार के तो संभव नहीं है भई, हम सब ने खा लिया तो आपके पेट में आ गया, ऐसा मा के लिए भी संभव, लेकिन मा को लगता नहीं ऐसा, मा कहती है में तुर्ट हो गई. यह क्यों होता है क्योंकि वो आत्मी आता है, मात्रु प्रेम है. माता पिता स्वयम फटे कप्ड़े पहन कर, अपने विद्ध्याले में पढ़ने वाले बालकों के ड्रेस हर साल नए करिते हैं, जैसा होता है, हम देखते हैं. तब स्वार्थ कहा जाता है? आत्मी अता, भक्ती, प्रेम के आगे स्वार्थ हो और भेट्टिक नहीं सकते. तो जहां ऐसा काम चलता है, जिस बिल्डिंग का नाम समरपण है, आज हम उसके निर्मान का आनन्द तो कर रहें, लेकिन आगे इसमें प्रवेश करने वाले व्यक्तियों को इन सब बातों का अनुभव होना चाहिए. प्रतीती मिलनी चाहिए. स्वार्थ और भेद जीवन से हटाकर सद्गुन संपन्न वेक्ति के निर्मान के लिए संग शुरू हुआ. बेद और स्वार्ध से जरजरित समाज को बेद और स्वार्थों को नष्ट करते हुए एक रस, एक समाज बनाने के लिए समता युक्त सोषण, मुक्त समाज उत्पन्न करने के लिए संग शुरू हुआ इन सब बातों का अनुभव जहां संध का कारेल ही जिसको का जाता है उस वास्तु में सब को होना चाहिए हम सब का योगदान उस भुवन को बनाने में है इसलिए एक अर्थ में हमारा भुवन है हमारा भुवन है उसके अंदर आने वाले को हमारा अनुभव भी मिलना चाहिए यह हम सब का दाईत है बाद में भी हमने आज एक कार्य संपर्न किया उसके आनंद में यहां पर एकत्रित है हर्शकों मनाएंगे बहुत अच्छी बात है पर उन्तु यह भी भान रहना चाहिए कि ऐसा करके हमने एक नया दाईत वह अपने सर पे लिया है भवन तो बन गया वातावरन हमको बनाना भवन बनाने में भी अमारा परिश्रम लगा वातावरन बनाना और बनाय रखना इसमें भी वैसा ही परिश्रम हमको लगाना पढ़े है क्योंकि सुख के प्षण सुखदायक काल यह तो प्रयास पुर्वक बनाय रखना पड़ता है वैसे तो काल प्रवाह चलते रहता है आप किसी बात को पकड़के नहीं रहेंगे तो बढ़े जाएगा तो बदलते काल में कुछ बातों को स्थिर बनाना यह हमको करना पड़ता है अपने आनंदों को स्थिर बनाना अपने सुख को शाश्वत बनाना उसकी बुनियाद यह है उस अपने पन का उस समर्पन का उस सदईव समाज की चिंता में अपने आपको रत रखने का उसके कारण जीवन में निर्माण होने वाली पवित्रता स्वच्छता इसका यह सारा अनुभव जहां जहां पर ऐसे पुंजी भूत कार्य के स्थान होते हैं वहां वहां मिलना चाहिए कोई व्यक्ति जाके आता है वह कहता है कि वहां का वाइबरिशन बहुत अच्छा है यह वाइबरिशन क्या होता है वहां के व्यक्तियों के सामोई का चल और करण मिलाके वातावरन न में एक प्रतितिति कि यह प्रत्रैक्ष्ण है नहें प्रत अनुद। बंध तब भय स्थान चहस्त्राणी हर्श स्थान शतानी चब ऐसा नुबह नहीं आएगा हर्श स्थान ही रहेंगे साथ उस हर्श को बनाए रखने के लिए आवश्यक है मैं आठवी में था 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 अंगरी जी की किताब में लेसन था कहानी थी एक सुल्तान था उसका एक दिवान था आयाज उसका नाम था वह बहुत राजा को भी प्रिय था लोगों में भी प्रिय था बहुत कर्तुर्ट्व संपन्न था बहुत विनम्र था बहुत बुद्धिमान था सब काम बहुत अच्छे से कर लेता था तो उसका बहुत नाम था राजा के भी बहुत प्रिया था दैना हाथ उसके बिना राजा का पत्ता नहीं हिलता था अब तब भी ऐसे ही था क्योंकि उसमें लिखा है कि इसके कारण कुछ और दर्बार के लोग उससे जलने लगे तो राजनीति में होता ही है जो आगे जाएगा उससे जलने वाले अपने आप तयार होते है तो वो जलने वाले लोग राजा के पास गए है और राजा को कहा कि आपका बड़ा भरोसा है इस पर लेकिन यह दगाबास आदमी है यह रोज रात को उठकर शाहर के बाहर जाता है चोर दर्वा जैसे जंगल में एक भूता मकान है वहाँ जाता है क्या करता है पता नहीं कुछ शड़ेंत्र आपके खिलाब ही पकाता होगा क्योंकि आप इसको और उपर जाना है तो दुसरा स्थान नहीं है आपकी गद्दी इसको लिनी पड़ेगी राजा को पहले विश्वास नहीं हुआ लेकिन प्रचार की ताकत होती है तो बार-बार प्रचार हो गया तो राजा ने सोचा एक बार परकही लूँ तो राजा उसके घर के पास छुपके बैड़ गया और जैसे ही वो रात को बारा बजे निकला राजा सोचने लगा रेक सच्मुट बाहर जा रहा है चोर दर्वाजी से बाहर जंगल में गया उस भूता मकान में गया राजा पीछा करता रहा भूता मकान में गया नहीं बाहर रुका जैसे ही वो बाहर आया, राजा ने अपनी तलवार निकाल के उसके गले पे रख दी, बोल क्या कर रहा था, तुझे मरना ही है, बता कर मरना, या बिना बता है, मरना तुम चुरू, तो आयाज ने कहा महराज इसमें बताना ना बताना क्या है, आप चलिए मेरे साथ आपको बताने लाएक बात नहीं है, तो राजा ने उसके पीट को तलवार लगा, तो उसको आगया के चलाया, भूता मकान का सबसे अंदर का कमरा था, वहाँ ले गया, वहाँ एक लकड़ी की संदुक थी बहुत बड़ी, उसको उसने खोला, अंदर जाका, और फिर सीदा ह राजा को कहता है, इतना ही मैं करता हो वापस आता हूँ, तो राजा ने फिर से उसको जुकाया, गर्दन पकड़ी उसकी और स्वयम जाक के देखा, तो उसमे फटा पुरा ना कोट था, तो राजा ने का इसको देखके तुम वापस आते हो, क्यों, इसमें क्या पड़ा है, तो महाराज ऐसा है आज तो मैं आपका वजीर हूँ इस पूरे सल्तनत में मेरा नाम है आज पास की सल्तनत में भी मेरे बुद्धी की धाक है आपका मैं सबसे प्रिया सेवक हूँ यह सब बाते हैं लेकिन इस शहर में मैं अपना नसीब पर रखने के लिए आया तब मेरे पास केवल यही था आज मैं ऐसा बन गया हूँ लेकिन मैं वहां से चला हूँ मुझे याद रहे क्योंकि यह कब आया कब जाएगा कोई भरोसा नहीं है मैं तब भी था मैं आज भी हूँ मैं कल भी रहूंगा मैं जैसा था ठीक था वैसा मैं रहू इसलिए रोज आके मैं इसको देखता हूँ याद करता हूँ कि दिन ऐसे भी थे लेकिन मैं जैसा था उसमें निकल पाया दिन फिर बदलेंगे तो मेरा ऐसा होना यही मेरे काम की बात रहे हैं। सुखह, सुविधा, दुखह, कश्टह यह सब आने जाने वाली बाते रहती है। मनस्वी कार्यार्थी गणयती न दुखम न चसुखम। स्वर्गियादत्ता जी ऐसे मनस्वी कार्यार्थी थे। उन्होंने सुख दुख की परवा कुछ की नहीं। इमर्जंसी की दिनों में विमार हो गए उनका क्या उप्चार हुआ पता ने अंत्यविधी चुपचाप करना पड़ा। लेकिन उनको कोई फिकर रही होगी ऐसा बिलकुल नहीं है। क्योंकी जिस दिनों प्रचारण निकले उन्होंने अपने आपको दे़िया। मेरा जो कुछ होगा संदत्य करेगा और संदत्य प्रजंद्य करेगा उठीक ही करेगा। संद Mayo करकते कंना मेरा जो कुछ होगा वो ठीक ही होगा verse ऐसी सोच सब प्रचारक और लाखों स्वाइंचों करकर काम करते आए इसलिए आज कार्य का ही स्वरूप खड़ा है ऐसी भावना से प्रिवित होकर सब प्रकार के लोगों ने देश के लिए अनेक अच्छे-च्छे काम किये इसलिए आज हम दुनिया का एक उभरता हुआ देश बनकर अपनी गर्दन सीधी करके दुनिया के सामने सीनातान के खड़े रह सकते हैं कुछ लोगों ने उसको देखा है कुछ लोगों ने नहीं देखा है 57 प्रतिशत देश की नहीं पिड़ी है उसको वो पता नहीं है इमर्जनसी भी पता नहीं है उसके पहले विभाजन पता नहीं है स्वतनतता का संग्राम पता नहीं है कैसे लोग थे कितने उंचे कितने गहरे थे कैसा कैसा त्याक किया देखा नहीं है परन्तु कुछ फटे पुराने कोट है उनको अगर देखते रहेंगे तो आज की जो स्थिती परिश्रम से बनी है उसको अधिक उंचा करना अधिक आगे बढ़ाते जाना बढ़ने की तो कोई सीमा होती नहीं इतना आगे इतना आगे जिसका कोई छोर नहीं जहाँ पूर्णता ही मर्यादा हो सीमाओं की डोर नहीं बढ़ना तो यात्रा है पहुचना पूर्णता तक है पूर्णता तक पहुचने का बल यही सोच यही समर्पन यही नाम यही दत्ता जी भाले जैसों के नाम उनको वो प्रिणा देंगे और इसलिए आज के आनंद की जय हो लेकिन उस समय आने वाले करता हुए की भी जय मन में रखकर हम इन सब बातों का विचार करके रहेंगे ऐसा मुझे विश्वास है आपके सामने और इतना सब कुछ मैं बोला हूँ वो शांति पुर्वक आपने सुन लिया इसलिए आपका धन्यवाद करते हुए मैं मेरा भाशन समाप्त करते हुए कल्यान मंत्र मंतोय सर्वनी सुबत मुनिया माननिय प्रांत संगय चालक जी या ट्रस्ट से अध्यक्ष महोदै उपस्थित नागरिक सज्जन माता भगेनी